हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है कि ना कहना, नो कहना कभी-कभी लाइफ में या प्रोफेशनल लाइफ में बहुत हेल्प करता है। आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे how this no word helps in you know creating wealth, creating you know better opinion, creating better of course future I can say. तो ये नो को मैंने उठाया है एक फेमस बेस्ट सेलर बुक से, जिसको मैं दिखा देता हूं, never split the difference. Never split the difference. ये 2 मिलियन कॉपी से ज्यादा सोल्ड किया जा चुका है। चेरिस बॉस का ये बुक है और इसका जो कोट है वो लिखा हुआ है, negotiating as if your life dependent on it. तो नेगोशिएटिंग स्किल आपको, स्किल आपको पता ही है बहुत जरूरी होता है कॉर्पोरेट डीलिंग में, कहीं भी you know अगर आप वर्किंग प्रोफेशनल्स हैं, Finance के साथ डील कर रहे हैं, कुछ भी, तो नेगोशिएशन आपको कई बार बहुत आगे लेके जाता है, 10 से 20% का एज दे देता है, which is really very very important. तो आज उसमें से एक पॉइंट मैंने उठाया है जो लिखा है no has a lot of skill. आज मैं 5 नोज के बारे में बात करूंगा। पहला नो है no, no allows the real issues to be brought together, यानी नो रियल इश्यूज को क्लोज लाने में हेल्प करता है। कई बार आपने सोचा है कि, अ, नो कह देने भर से आपको लगता है कि आपका रिलेशन, आपका कम्युनिकेशन शायद एंड हो जाए, बट परहैप्स नो एक आपको समय देता है, अलाउ करता है to rethink your proposal, to rethink your thought, to rethink your negotiation. उसी के बारे में बताता है रियल इशू क्या है, उसके बारे में बंदा सोचना स्टार्ट कर देता है। When you say anyone's to no, नहीं, उसका इंप्लाई डायरेक्टली उस पर क्या होता है कि वो उस प्रोसेस को पूरा रीथिंक करता है, खुद को इवेल्युएट करता है, आपको इवेल्युएट करता है, सर्कमस्टेंसेस को इवेल्युएट करता है। सो कॉर्पोरेट कम्युनिकेशन में नो का बड़ा असर है। सो मेरा नाम धनंजय है, इसमें 4 और नोज मैं आपको बताने वाला हूं। चैनल PhysiFin है, इस PhysiFin चैनल पे मैं Finance, कॉर्पोरेट, इन सब पे वीडियोस बनाता हूं एंड I hope आप इसे अगर फॉलो करेंगे, चैनल को एक्सप्लोर करिए तो आपको काफी अच्छी चीजें मिलेंगी। सो टाइम बिना वेस्ट किए मेरा रिक्वेस्ट होगा चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। चलिए दूसरा पॉइंट बनाते हैं। दूसरा no, no protects people from making and let them correct ineffective decisions. ये भी जो मैंने पहला पॉइंट बोला कि बेसिकली बंदों को ये अलाउ करता है नो कि वो अपने आप को चेक करें और करेक्ट करें। सपोज करो किसी ने आपसे कुछ बोला और आपने बोल दिया नो, उसके अंदर क्या असर पड़ेगा? उसके अंदर तो यही असर पड़ेगा, यार मैंने कुछ गलत बोल दिया क्या? अगर वो सीनियर होगा तो मे बी वो नाराज हो जाए, लेकिन अगर जूनियर होगा तो उसे लगेगा मेरा कुछ डिसीजन गलत है, मेरे कुछ प्रपोजल गलत है, मेरा कुछ you know objective में भी सर को समझ में नहीं आया हो, तो वो उसको और बेटर तरीके से पेश करेगा। सो यहाँ पे जो आपका नो है उस बंदे के लिए काफी हेल्पफुल होने वाला है। अगला नो मैं थर्ड पॉइंट बताने वाला हूं, no slows things down so that people can freely embrace their decision and agreement they enter into it. ये भी उसी का एक एक्सटेंशन है कि नो बताता है कि चीजों को कैसे आप दोबारा से सोचें और एक डिसीजन को समझें और नए एग्रीमेंट में एंटर करें जहां पे नो सामने वाले का ना हो। आपने नो बोल दिया, सामने वाला अब आपको अगर एग्रीमेंट कराना हो, आपके साथ अगर उसे एक कंक्लूजन पे आना हो, तो उसे चीजों को दोबारा से मॉडिफाई करना पड़ेगा, दोबारा से उन चीजों को बेटर करना पड़ेगा एंड ऑफ कोर्स इसमें आपका फायदा है। तो नो ने आपको फायदा दिया। मैंने तीन पॉइंट अभी तक कवर किया। अब मैं जो फोर्थ पॉइंट करने, कवर करने वाला हूं, ये कहता है no helps people feel safe, secure, emotionally comfortable and in control of their decision. कई बार अगर आप बहुत, you know, किसी अनजाने इंसान के साथ कोई उनके प्रपोजल पे आप नो कह देते हो ना, तो वो Long-term में आपको बहुत सेफ फील कराता है। आप अपने डिसीजन पे कई बार खुश होते हो कि यार हमने जो नो बोला ना, उसकी वजह से आज मैं यहाँ पे खुश हूं। और ये आप अप-, अगर रिलेट करें तो अपने डेली लाइफ में अक्सर देखते होंगे। सो नो यहाँ भी आपको हेल्प करता है। और जो फिफ्थ पॉइंट है, last but not the least, वो कहता है no moves everyone's effort forward. मतलब क्या हुआ कि अगर किसी ने नो बोला, मैंने नो बोला, आपने किसी काम को नो बोला, तो अब अगर मुझे उसको कन्विंस करना है, जैसे मैंने पहले पॉइंट पे बोला, तो अब मुझे दोबारा से उन चीजों को आगे बढ़ने के लिए एक बेटर तरीका ढूंढना होगा। एंड कॉर्पोरेट में अगर आप बेटर चीजें, better ideas, better, better methods, better ideology लेके जाते हो, so it helps you first and then बाकी लोगों को। तो मेरा मानना है कि नो शब्द को, नो वर्ड को अपने लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में यूज करिए। ऑफकोर्स बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन जहां जरूरत हो वहां नो स्ट्रांगली पुट करिए। This no will help you to move further, to move forward, to move for better success. So I hope, uh, this small video will help you in making decision, and of course by saying no, this no may not make you negative, will definitely help you in a positive way. So all the very best. Thank you very much.